महाकाल कॉरिडोर के उद्घाटन से पहले सियासत्तेज पीजेपी कांग्रेस में सिरे लेने की मची होड़ मद्दिपदेश सरकार ने कॉरिडोर का नाम महाकाल लोक रखा है मंदिर परिशर विस्तार पर्योजना के सुरुवाद 2017 में की गई थी नमस्कार मेरा नाम है शिवंकुश्वाहा और आप देख रहे हैं दाखवरदान जूज प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी के ठीक दोरे से पहले मद्देश में महाकाल कॉरिडोर का स्रे लेने की सियासतेज हो गई है मोदी जिस महाकाल कॉरिडोर का लोकारपन करने के लिए मंगलवार पुझ्जयन आ रहे हैं उसे कांगरेश ने कमलनाथ का प्रोजेक्ट बताया है वहें बीजेपी ने कांगरेश के इस दावे को सीरे से खारिस कर दिया है उज्यान के स्वी महाकाल लोक महाकाल कॉरिडोर के लोकारपंड से पहले अब उसका स्रेय लेने की होड मच गई है म villains पर्देश का अंग्रेस का दावा है कि महाकाल कोरिडोर की योजina तत्कालेन कमलनात सरकार में बनी थी जिसका स्रेय अब सिवराज सरकार ले रही है मdens पर्देश का अंग्रेस ने अपने ट्वीटर हैंड्ल से बकाएदा दो पोश्ट भी किये हैं और उसमें बताया है कि महाकाल प्रोजेक्ट कमलनाथ की देन है। पहले ट्वीट में उन्होंने बताया है कि धरमते में कमलनाथ विकास आस्था के साथ कमलनाथ जी मद्रब्रदेश के पहले ऐसे मुख्यमंती हुए हैं जिन्होंने महाकाल परिसर कुर्ष सवारने की योजिना बनाई स्युक्रती प्रदान की और बजट जारी कर कारिक रादम कराया जै बाबा महाकाल वहीं का अंग्रेज का दावा है कि कमलनाथ ने साल 2019 में इस प्रोजेक्ट के लिए 300 करोड रुपे मंजूर किये थे अगमे तो सब चीजों का स्रे ले लेते हैं अब ये कहने ना लगे कि हमने किसानों का करजा माफ किया था जनता सब जांती है और वह भाजपा की भावणव में नहीं बहने वाली है मुझे दुख है कि मैने जिन चीजों की शिरुवात के थें उन्हें पूरा नहीं कर पाया। कांग्रेश की इस दावे पर मध्रदेश की परिवाहन मंत्री गोविंद सिंग राजपूत ने अपत्य जताई। और कहा कि कांग्रेश पका पकाया खाने आ जाती है। उन्होंने कहा कि कांग्रेश का ये सफेज जूंट है। गोविन सिंग राजपूत ने बात करते हुए कहा कि वेखुद कमलनाज सरकार में भी मंत्री थी और उन्हें इस बात का पता ही नहीं है कि कमलनाज सरकार ने कॉरिडोर के लिए 300 करोड रुपे कब जारी की परिवहान मंत्री ने कहा कि महाकाल प्रोजेक्ट पूरी तरह से सिवराज सरकार का है जिसके लिए 700 करोड रुपे जारी की गए है उन्होंने कहा कि भाज़पा की सरकार में ही कासी विश्वनात कारीडोर बना अयोधा का बहुक्रती छित हैंसला आया और महाकाल कोरीडोर बनकर तयार हुआ है मदादें प्रिधान मंद्री नंगमोदी 11 अक्टूबर को उज्यान में तयार हुए महाकाल कॉरिडोर का लोकार पर करने आ रहे हैं करीब 750 करोड रुपे की इस प्रोजेक्ट का पहला चरण लगभग 350 करोड रुपे लागत का है मंदिर परिसर विस्तार पर योजिना की सुरुवात 2017 में की गई थी मद्रप्रदेश के मुख्यमंत्री सिवराज सिंग चौहान ने सभी से इसे इतिहासिक छण को देखने का अनरोध किया है सियम सिवराज सिंग चौहान ने ट्वीटर पर एक वीडियो सेयर किया था जिसमें नौन निर्मेद कॉरिडोर की जलक दिख रही थी उन्होंने लिखा कि भायत की काल जैस संस्कृति के परिचायक स्री महाकाल लोग को देश के प्रधान मंत्री नरंग मोदी 11 अक्टूबर को बाबा महाकाल को समर्पित करेंगे व्यूरी रिपोर्ट दा खबर्दान न्योज